नमस्कार, मैं अल्पना, मेरे चैनल प्यारी बिटिया रानी में आप सबका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बनाऊंगी सहजन की सब्जी। सहजन की जो कि फ्रेंड्स साल में सिर्फ एक बार मिलता है और ये बहुत ही गुणकारी और फ़ायदेमंद होता है। इसका फूल, फल, छाल, पत्ते सभी बहुत ही औषधीय गुणों से भरपूर होते हैं। तो क्यों ना अगर ये मिले तो हम इसकी सब्जी ज़रूर बनाएं। तो चलिए हमारे किचन में और हम बनाना शुरू करते हैं सहजन की सब्जी। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं ये हमने जो सहजन लिया है बिल्कुल पतले वाला सहजन लेना है, जो बहुत पतला होता है। वैसे मोटे की भी सब्जी बनती है जो थोड़ा सा ठीक हो जाता है, थोड़ा मोटा हो जाता है, लेकिन अभी जो हम सब्जी बना रहे हैं बिल्कुल पतले वाले की सब्जी बना रहे हैं। इस तरह से आपको लेते समय तोड़ के इसको देख लेना है कि इसमें बिल्कुल रेशे ना हो, जिनमें रेशा ना हो वही आपको लेना है अगर आप इस तरीके से सब्जी बनाना चाहते हैं। ये देखिए हमने इस तरह से इसको धो के रख लिया है, बिल्कुल फ्रेश एकदम हरा हरा है। ये बहुत अच्छी सब्जी बनती है। अगर आप इसकी सब्जी बनाएंगे फ्रेंड्स एक बार इस तरीके से तो बाकी सारी सब्जियां खाना आप भूल जाएंगे और बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। तो इस तरह से जो डंठल वाला भाग है फ्रेंड्स, इस तरह से इसको हम थोड़ा सा चाकू की मदद से हटा देंगे। ये देखिए जो भी आकार आपको पसंद हो, छोटे में बड़े में, थोड़ा सा हम बड़ा ही कट लगाएंगे क्योंकि बहुत ही मुलायम है तो ये बहुत जल्दी गल गल जाता है सब्जी बनाने में। तो इस तरीके से हम कट लगा रहे हैं। आप हाथ से भी तोड़ सकते हैं, जैसा भी आपको हो, जैसा भी आप कर सकें उस हिसाब से आप कर सकते हैं। तो बाकी जो सहजन है हम इसी तरह से कट लगा लेंगे। तो आप जानते हैं फ्रेंड्स ये सहजन बहुत ही गुणकारी होता है, फ़ायदेमंद होता है। यह इसका फूल, फल, पत्ता, छाल सभी बहुत ही फ़ायदेमंद होता है और इसकी हमने काफ़ी रेसिपी बनाई है, उसका लिंक भी हम आपको डिस्क्रिप्शन में बॉक्स में दे देंगे, आप वहां जाके देख सकते हैं। अगर फ्रेंड्स आपको मिले तो साल में आप इसकी सब्ज़ी ज़रूर बना के खाएं। वैसे तो ये ऐसी सब्ज़ी है कि पूरे साल तो आपको नहीं मिलती, सिर्फ साल में एक दो महीने के लिए सब्ज़ी मिलती है। तो इसकी फूल की भी सब्ज़ी बनाइए, इस तरीके से पतला रहे तब भी सब्ज़ी बनाइए, थोड़ा सा ठीक हो जाए फिर बनाइए। ये देखिए इसको मैं बिल्कुल काट के अब तैयार करके रख लिया है इस तरीके से छोटे-छोटे। तो यह बहुत गुणकारी होता है फ्रेंड्स। ये डायबिटीज़ वालों के लिए, बीपी वालों के लिए और जिनके घुटनों में दर्द है उन्हें भी बहुत फ़ायदा करता है ये। तो ये इसमें काफ़ी विटामिन्स भी पाए जाते हैं। तो सारे सहजन को हमने काट के तैयार कर लिया है और दो से तीन प्याज और टमाटर इनका हमने पेस्ट बना लिया है। हरा धनिया और अदरक और लहसुन का बिल्कुल दरदरा कूट किसी भी तैयार किया। और हरा मिर्च जो हमने लिया फ्रेंड्स, इसको हम थोड़ा सा साबुत डालेंगे क्योंकि जितना आप तीखा कम और ज़्यादा पसंद करते हैं उस हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और एक तेज़ तेज़ पत्ता, चार से पाँच लौंग और काली मिर्च, ये साबुत मसाले हमने लिए हैं। और बाकी मसाले भी हमने लिया है, लेकिन अभी हम उसको डालते समय बताएंगे कि किस मसाले को हमें कितना डालना है।
तो फ्रेंड्स, हम इसी तरह से छोटी छोटी चीज़ें आपको बनाना बताते हैं, बहुत ज़्यादा ताम झाम के साथ नहीं। और इस तरीके से आप बनाएंगे फ्रेंड्स तो इसकी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनती है। ऐसा नहीं है कि हम बहुत ज़्यादा मसाला डाल के बनाएंगे तब हमारी सब्ज़ी बनेगी। आप कम मसालों में भी धैर्यपूर्वक दिल से खाना बनाइए तो बहुत अच्छा बनता है। तो अब हमने कढ़ाई गरम करके उसमें तेल डाल दिया। हम सरसों के तेल से बना रहे हैं, आपको जो भी तेल पसंद हो, कुकिंग ऑयल, उससे आप सब्ज़ी बना सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे साबुत जीरा। देखिए तेल हमारा गर्म हो चुका है और इस तरह से जीरा डालेंगे और डाल के इसको चटकने देंगे। अब जो हमने करी पत्ता लिया था फ्रेंड्स, सॉरी तेज पत्ता, उसे भी डालेंगे। और जो ये साबुत मसाला लौंग और काली मिर्च लिया था, इसको जब भी आप सब्जी में डालें, तेल में डालें, तो इसको थोड़ा सा दरदरा कूट लें, क्योंकि जब ये तेल में जाता है तो काफ़ी तेज़ी से चटकता है, इसे जलने का डर रहता है। तो थोड़ा सा इसको कूट लें या तोड़ लें, फिर आप इसको सब्जी में डालें या तेल में डालें। देखिए इस तरीके से हम इसको डालेंगे और डाल के सारे मसाले जो हमारे अच्छी तरीके से पक गए हैं, तो जो हमने प्याज लिया था, ये प्याज का हमने बिल्कुल दरदरा पेस्ट बनाया, बहुत बारीक नहीं करना है। ये देखिए इस तरीके से इसको मिलाएंगे और मिला के इसको थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। और जब भी मसाले आप भूनिए तो थोड़ा सा गैस की आंच लो मीडियम फ्लेम में भूनिए, नहीं तो आप बहुत तेज़ आंच में भूनते हैं तो सब्जी के जो मसाले होते हैं भून तो बहुत तेज़ी से जाते हैं, लेकिन जो सब्जी हम बनाते हैं उतनी टेस्टी नहीं बन पाती है। अब जो हमने अदरक और लहसुन का पेस्ट बनाया था उसे भी इस तरीके से डाल देंगे। लगभग आठ से दस कली लहसुन और एक इंच अदरक का टुकड़ा हमने लिया था। आप जब सब्जी बनाएं जिस हिसाब से आपकी सब्जी हो, मसालों की मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो देख सकते हैं प्याज हमारा बहुत अच्छी तरीके से भून रही है। बहुत ज़्यादा इसको नहीं भूनना है कि बिल्कुल एकदम जला देना है, हल्का गोल्डन ब्राउन हो जाए बस उतना ही पकाना है, क्योंकि अभी हम टमाटर भी डालेंगे तो वो भी उसके साथ थोड़ा सा भुनेगी। तो ये देखिए प्याज भुन चुका है। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स एक चम्मच बेसन। बेसन नॉर्मल बेसन जो घर में हम यूज करते हैं, चने का बेसन, इस तरीके से इसको डालेंगे। इसको डालने से हमारी सब्ज़ी बहुत अच्छी बनेगी और थोड़ी सी ग्रेवी जो है हमारी बिल्कुल ऐसा टेस्ट आएगा जैसे होटल और ढाबे वाले बनाते हैं, बिल्कुल वैसा टेस्ट आएगा जो हम इसलिए हमने बेसन डाला है। और इसी के साथ साथ जो हमने टमाटर पीस के रखा था इसको थोड़ा सा पाँच मिनट तक भुनेंगे, क्योंकि बिल्कुल कच्चा था। और पाँच मिनट होने के बाद अब इसमें हम टमाटर का जो पेस्ट बनाया था इसे भी डाल देंगे और डाल के इसको भी भूनेंगे धीमे धीमे आंच में। घर में फ्रेंड्स हम जो चीज़ें बनाते हैं बहुत ज़्यादा नाप तोल तो नहीं लगाते हैं, कुछ चीज़ें हम अंदाजे से बना लेते हैं। अगर आप थोड़ा बहुत खाना बनाना जानते होंगे तो आप अंदाजे से बना लेंगे और देख के भी अंदाज़ा लग जाता है कि लगभग मात्रा कितनी है। हमने तीन टमाटर लिया था और तीन प्याज। अब इस तरीके से देखिए अब पूरे मसालों में बिल्कुल तेल आ गया है। इसका मतलब है कि हमारे मसाले काफ़ी अच्छी तरीके से भुन गए हैं और धीमे धीमे आंच में इसको पकाना है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर।
और एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक से डेढ़ चम्मच धनिया का पाउडर, बिल्कुल छोटा चम्मच है हमारा। और ये एक चम्मच हम इसमें डालेंगे लाल देगी मिर्च। देगी मिर्च फ्रेंड्स इसलिए डालते हैं कि इसके सब्ज़ी का कलर काफ़ी अच्छा आता है, ये तीखी नहीं हो नहीं होती है तो इससे कलर भी अच्छा आता है। और आप तीखे की मात्रा फ्रेंड्स अपने हिसाब से जितना आप कम पसंद करते हो, ज़्यादा पसंद करते हो, वो आप अपने स्वेच्छा अनुसार कम और ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसको हम थोड़ा सा धीमे धीमे आंच में भूनेंगे, उससे हमारे मसाले भी अच्छी तरह से पक जाएंगे और मसाले जो हैं फ्रेंड्स वो फूल जाएंगे, क्योंकि इसमें तेल है, प्याज है और टमाटर पहले से। हमारी ग्रेवी बहुत अच्छी बन के तैयार हो गई, जैसा कि देखने से ही आपको लग रहा हो। तो जब भी फ्रेंड्स आप वीडियो देखें थोड़ा सा ध्यान से देखें, क्योंकि हम वीडियो को बहुत जल्दी जल्दी लोग बढ़ा के देखते हैं और फिर बनाते हैं तो वो चीज़ें इतनी अच्छी तरीके से नहीं बन पाती। तो हमें ये लगता है कि हो सकता है जिसने दिखाया वो इतना अच्छा उसकी सब्ज़ी ना बनी रही हो, लेकिन आप अगर ध्यान से देखेंगे और ध्यान से सुनेंगे तो आपकी सब्ज़ी अच्छी बनेगी। अब जो हमने मिर्च लिया था फ्रेंड्स, हरी वाली मिर्च, उसे भी डाल देंगे और डाल के थोड़ा सा उसमें भूनेंगे। और साथ ही ये जो हमने सहजन को काट के रखा था बारीक, इसे भी डालेंगे और डाल के भूनेंगे। और इस कंडीशन में फ्रेंड्स गैस की आंच बिल्कुल कम कर देना है, क्योंकि ये हमने इसको फ्राई नहीं किया था, ये बहुत पतला होता है, बहुत जल्दी फ्रेंड्स पक जाता है। तो इस तरीके से थोड़ा सा धीमे धीमे आंच में इसको हम चलाते हुए कढ़ाई में भूनेंगे। इससे जो हमारे मसाले अच्छे से भुने तो पहले से ही हैं, लेकिन थोड़ा सा और भुनेंगे तो ये और टेस्टी सब्जी बनेगी। और आप अगर इस तरीके से सब्जी बनाएंगे थोड़ा सा टाइम देते हुए, तो खाना तो हम सभी बनाते हैं, लेकिन वो टेस्ट नहीं आ पाता जो टेस्ट हम बाहर खाने के लिए जाते हैं। क्यों जाते हैं? क्योंकि वो ऐसी चीज़ें डालते हैं और इस तरीके से बनाते हैं कि उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा रहता है। अगर वही चीज़ें हम घर में फॉलो करें और मन से, प्यार से और अपने परिवार में जो भी फैमिली मेम्बर हैं उनकी सेहत को ध्यान में रखते हुए अगर हम खाना बनाएं तो खाना हमारा बहुत अच्छा बनेगा। तो अगर आप खाने बनाने के शौकीन हैं और इंटरेस्टेड हैं तो आप इस तरीके से खाना बनाइए फ्रेंड, और एक बार सहजन की सब्ज़ी ज़रूर बनाइए। और हमने सहजन के फूल की भी सब्ज़ी बनाई है और सहजन के पराठे, काफ़ी चीज़ें हमने बना के अपने वीडियो में रखे हैं, आप देख सकते हैं। वैसे उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। लगभग चार से पाँच मिनट तक हमने भूना था और ये हमारा सहजन काफ़ी भूनते हुए ही काफ़ी पक चुका है। एक बार आप निकाल के उसको चेक कर सकते हैं। और इसमें हमने पानी डाला है, पानी वही डाले हैं जिस पानी में हमने मिक्सी के जार में प्याज और टमाटर पीसा था, वही उसी को घोल के हमने पानी डाल दिया है। और एक चम्मच अब इसमें हम डालेंगे गरम मसाला। इस तरीके से गरम मसाला डालेंगे और डाल के इसको मिला देंगे। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है और बहुत कम पानी नहीं डालना है। इस तरह से देख सकते हैं जैसी हमारी सब्जी है, इसकी ग्रेवी बिल्कुल इस तरीके से रखना है। वैसे ये बहुत ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब भी नहीं करता है, जितना आप डाल के रखेंगे उतना ही पानी रहेगा। अब इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे, लेकिन पकाएंगे फ्रेंड्स तो इसको हम ढक्कन नहीं लगा रहे हैं, क्योंकि अगर हम ढक्कन लगा के रख पकाएंगे तो उससे जो हमारे सहजन का कलर है बिल्कुल ग्रीन जो है वो थोड़ा सा लाइट है थोड़ा डार्क हो जाएगा तो वो थोड़ा कलर इसका अच्छा नहीं रहेगा, इसलिए हमने ढक्कन नहीं लगाया। ढक्कन लगा के इसको बिल्कुल आप ना पकाइएगा और आप पका भी सकते हैं, बिल्कुल ऑप्शनल है, लेकिन हमने ढक्कन नहीं लगाया था, इससे हमारा जो ये सहजन है बिल्कुल ग्रीन ग्रीन आपको दिख रहा है। तो बहुत अच्छी सब्जी बनी है फ्रेंड्स, तो आप भी इसको बनाइए एक बार और हमें कमेंट करके बताइए कि हमारी सब्जी बनाना आपको कैसा लगा और आपकी सब्जी कैसी बनी। तो आप इसको दाल चावल के साथ, पराठे के साथ, रोटी के साथ, नान के साथ खाइए, बहुत टेस्टी लगती है। हम तो हमेशा इसी तरीके से बनाते हैं और बहुत अच्छी सब्जी बनती है। तो थोड़ा सा धैर्य के साथ फ्रेंड्स और मन से खाना बनाइए, बहुत अच्छा बनेगा। तो अगर हमारी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बगल में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर दें और लाइक तो ज़रूर करें। तो बने रहिए, देखते रहिए। इसी तरह से छोटी-छोटी चीज़ें हम आपको बनाना बताते हैं जो बिल्कुल आसानी से बिना ताम झाम के बहुत ही झटपट बन जाती है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम किसी नई रेसिपी के साथ या नई तरीके के साथ। हमारा चैनल देखने के लिए आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।